छठवां, मंत्रियों के विभागों और कार्यों में हस्तक्षेप करना। मंत्री किसी एक विभाग का मुखिया होता है, इसका अर्थ ये नहीं कि मुख्यमंत्री उस विभाग के बारे में कुछ आवश्यक आदेश, सलाह आदि नहीं दे सकता, नहीं। मुख्यमंत्री तो बल्कि मंत्रियों के कार्यों में ज़रूरत पड़ने पर हमेशा हस्तक्षेप करते हैं, उन्हें दिशा निर्देश देते हैं और सुनिश्चित करते हैं कि जनता के विकास के लिए जो भी वादे मुख्यमंत्री ने या उसके दल ने किए हैं, विभिन्न विभागों के मंत्रियों द्वारा उसी दिशा में कार्य किया जा रहा हो या अपेक्षित दिशा में कार्य किया जा रहा हो, तो मंत्रियों के विभागों में हस्तक्षेप करने का अधिकार भी मुख्यमंत्री को है। इसके बाद मंत्रियों और उसके विभागों में सामंजस्य स्थापित करने का बहुत बड़ा कार्य मुख्यमंत्री के कंधों पर रहता है। सामंजस्य स्थापित करना बहुत महत्वपूर्ण है। कल्पना करिए एक स्थिति कि किसी एक क्षेत्र में कोई एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट, एक बहुत बड़ा स्टील प्लांट राज्य सरकार ने या पावर प्लांट राज्य सरकार ने डालने का निर्णय किया है। अब उस पावर प्लांट को बनाने के लिए समय सीमा जो तय की गई है, उस समय सीमा के अंदर उसे पूरा करने के लिए वित्त विभाग की ज़रूरत है जो समय पर पैसा दे, परिवहन विभाग के सहयोग की ज़रूरत है जो समय समय पर जो ट्रांसपोर्ट में मदद करे, आवाजाही में, बिजली विभाग के मदद की ज़रूरत है जो वहाँ पर ये सुविधाएं, बिजली संबंधी सुविधाएं मुहैया कराए। ऐसे ही यदि राज्य में कुछ विज्ञान विभाग है तो उसकी भी ज़रूरत है जो इन सुविधाओं को मुहैया कराए। पीडब्ल्यूडी विभाग के सहयोग की ज़रूरत है जो ढांचा खड़ा करने में मदद करे, आदि आदि। यदि इन विभागों के बीच में सामंजस्य नहीं होगा तो निश्चित रूप से कार्य योजना समय पर क्रियान्वित नहीं हो सकती। और ऐसी स्थिति में क्या होता है, जिस प्रोजेक्ट की लागत करीब 500 करोड़ रुपए है, विलंब में होने पर उसकी लागत 1000 करोड़ या 2000 करोड़ हो सकती है। तो खामियाजा जनता को भुगतना पड़ता है और प्रोजेक्ट विलंब अलग होता है। ऐसी स्थिति में मुख्यमंत्री का ये बहुत अहम काम है कि वह विभिन्न विभागों के बीच में सामंजस्य बैठाए, पटरी में सबको अलाइन करे, मतभेद किसी तरह के हों तो उसे समाप्त करे। ये उसका एक बहुत महत्वपूर्ण कार्य है। अगला कार्य, मंत्रिमंडल की बैठकों की अध्यक्षता करना।
मंत्रिपरिषद की जब भी बैठक होती है तो उसकी बैठक बुलाने का काम, बैठक का एजेंडा तैयार करने का काम, बैठक में या उससे पूर्व के विवादों के निराकरण का काम बैठक के दौरान करने का, और ये सब संबंध, ये सब बातें मंत्रिपरिषद की बैठक में अध्यक्षता करते हुए मुख्यमंत्री सुनिश्चित करते हैं कि बैठक के परिणाम सफल रहें। नौवा, मंत्रिपरिषद, प्रधानमंत्री मंत्रिपरिषद और राष्ट्रपति के बीच में प्रधानमंत्री कड़ी है। प्रधानमंत्री मंत्रिपरिषद और राष्ट्रपति के बीच की एक कड़ी है जिसका हमने जिक्र किया। तो राज्य के मामले में मुख्यमंत्री वो कड़ी का काम करते हैं राज्यपाल और मंत्रिपरिषद के बीच में। जितनी भी प्रशासनिक बैठकें हों, बैठकों के निर्णय हों, कानून संबंधी बातें हों, कुछ महत्वपूर्ण मामले हों, राज्य की स्थिति को लेकर कुछ और बातें हों, आदि आदि, ये सब मंत्रिपरिषद से निष्कर्ष निर्णय होने के बाद इन्हें राज्यपाल तक पहुंचाने का कार्य मुख्यमंत्री का है। तो मुख्यमंत्री राज्यपाल और मंत्रिपरिषद के बीच की सबसे महत्वपूर्ण कड़ी होती है। इसके अतिरिक्त राज्यपाल के परामर्श और विचारों से भी मुख्यमंत्री मंत्रिपरिषद को अवगत कराता है। अर्थात जो मुख्यमंत्री है वह मात्र मंत्रिपरिषद की सूचनाएं राज्यपाल तक नहीं भेजता, बल्कि राज्यपाल की भावनाओं से, राज्यपाल के विचारों से, राज्यपाल की सोच से विभिन्न मतों पे, विभिन्न बातों पर, विभिन्न मुद्दों पर उससे मंत्रिपरिषद को अवगत कराता है। और राज्यपाल की सोच क्या होगी, राज्यपाल की के विचार क्या होंगे, क्योंकि राज्यपाल केंद्र का प्रतिनिधि है, इसलिए केंद्र की जो बातें हैं, केंद्र की जो सोच है, केंद्र के जो विचार है विभिन्न मुद्दों को लेकर, उन विचारों को राज्यपाल मुख्यमंत्री तक पहुंचाता है, जो उसे मंत्रिपरिषद तक पहुंचाते हैं। इस प्रकार हम देखते हैं कि मुख्यमंत्री एक बहुत महत्वपूर्ण कड़ी है मंत्रिपरिषद और राज्यपाल के बीच में, और ये समझ रहे हैं कि किस प्रकार केंद्र की भावनाओं से राज्य का मंत्रिपरिषद अवगत होता है, उसका जरिया ये रहा। यहाँ पर एक बात विशेष रूप से हमें याद रखनी होगी, क्योंकि बहुत महत्वपूर्ण है कि मंत्रियों का सीधा राज्यपाल से मिलना एक तरीके से अनुचित माना जाता है। एक तरीके से जो व्यवस्था है, उस व्यवस्था में कुछ कमी होने पर ऐसी स्थिति आती है जब कोई मंत्री राज्यपाल से सीधा मिल ले। दूसरे शब्दों में, यहाँ भी मुख्यमंत्री की भूमिका बहुत महत्वपूर्ण है। यदि किसी मंत्री को राज्यपाल तक अपनी बातें पहुंचानी हैं तो उसका ज़रिया मुख्यमंत्री ही होगा। अगली शक्ति, अगला कार्यक्षेत्र मुख्यमंत्री का है राज्यपाल को परामर्श देना। सच्चाई तो यह है, पूरे राज्य को चला, चलाने का काम वास्तव में मुख्यमंत्री का है, लेकिन जो नाम आता है उसके कार्यपालन में वो राज्यपाल का आता है। राज्यपाल को हर मामले में परामर्श ही दिया जा सकता है मुख्यमंत्री द्वारा, लेकिन उसके ये तथाकथित परामर्श जो शब्द हैं, वास्तव में उसके लिए, राज्यपाल के लिए वह उसके अनुपालन, परिपालन के लिए बाध्य है। लेकिन बहुत बार ऐसी स्थिति भी होती है जब इन सब मुद्दों से हटकर राज्यपाल को परामर्श देने की ज़रूरत पड़ती है। मुख्यमंत्री का ये संवैधानिक कर्तव्य हो जाता है कि वह राज्यपाल को समय समय पर उनको सलाह देता रहे, उनको परामर्श करता रहे। अंतिम, जैसे प्रधानमंत्री सरकार का, केंद्र सरकार का आधिकारिक प्रवक्ता है, प्रधान प्रवक्ता, मेन स्पोक्स पर्सन, और जैसे प्रधानमंत्री स्पोक्स पर्सन के नाते संसद और विश्व के अन्य मंचों पर देश की आवाज़ को रखता है, उसी प्रकार राज्य के मामले में मुख्यमंत्री जो है वो सरकार की नीतियों की अधिकृत घोषणा करता है, उसका स्पोक्स पर्सन बनता है, प्रवक्ता बनता है। तो ये मुख्यमंत्री की शक्तियों का बड़ी जल्दी जल्दी हमने विवरण किया, अध्ययन किया, क्योंकि प्रधानमंत्री की शक्तियों को समझने के बाद हमारे लिए यह तुलनात्मक दृष्टि से अब मुख्यमंत्री की शक्तियों को समझना बहुत सरल हो गया। इसी क्रम में आगे बढ़ते हुए हम देखें स्टेट काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, राज्य का मंत्रिपरिषद, वही स्थिति जो केंद्र की है। राज्य के शासन में मंत्रिपरिषद सर्वोच्च प्रशासनिक संस्था, वास्तव में सैद्धांतिक रूप से राज्य की जो संपूर्ण कार्यपालिका है वो तो राज्यपाल में निहित है, लेकिन व्यावहारिक रूप से कार्यपालिका के सारे अधिकार, सारी शक्तियों का प्रयोग कौन करता है? मंत्रिपरिषद।
जो भी काम राज्य में हो रहे हैं वो मंत्रिपरिषद इसके पीछे है। राज्यपाल तो मात्र एक रबर स्टैंप है, बल्कि कहना चाहिए, जो मंत्रिपरिषद की सलाह को डिटो करता है, मंत्रिपरिषद की सलाह में हामी भरने की का कार्य करता है। तो मंत्रिपरिषद के गठन के बारे में थोड़ा जानें कि मंत्रिपरिषद का गठन कैसे होता है। सबसे पहले तो मुख्यमंत्री की नियुक्ति, जैसा पहले बताया गया, धारा एक के अनुसार विधानसभा के बहुमत दल के नेता को ही नियुक्त किया जा सकता है, वह भी राज्यपाल द्वारा। और एक बार राज्यपाल ने मुख्यमंत्री, बहुमत दल के नेता को मुख्यमंत्री की शपथ दिलाई तो मुख्यमंत्री फिर वह सूची भेजता है जिसे राज्यपाल मंत्री नियुक्त करते हैं। तो मंत्रिपरिषद का गठन कौन करता है? राज्यपाल। किसकी सलाह पर? मुख्यमंत्री की सलाह पर। अब अन्य मंत्रियों की नियुक्ति की बात यदि करें तो संविधान के अनुच्छेद एक के अनुसार मुख्यमंत्री के परामर्श से राज्यपाल द्वारा अन्य मंत्रियों की नियुक्त किए जाने की व्यवस्था है, लेकिन व्यवहारिक दृष्टि से मुख्यमंत्री ही अन्य व्यक्तियों के नाम और विभागों की सूची राज्यपाल को देता है, जिसे राज्यपाल स्वीकृत करते हैं। मुख्यमंत्री ऐसे सदस्यों को भी नियुक्त कर सकता है जो बाहर से हों, लेकिन यदि वह सदन के अंदर से कर रहा है तो उसके अपने दल के हों, उसके विश्वास पात्र हों, उसके नेतृत्व को स्वीकारने वाले हों तथा जिनकी नियुक्ति से क्षेत्रीय हित संतुष्ट हो। क्षेत्रीय हित के मायने हैं विभिन्न वर्गों के लोगों का प्रतिनिधित्व हो, सामाजिक दृष्टि से एक आ, उसका जो क्षेत्र है वह विस्तृत हो, भौगोलिक दृष्टि से भी वह सभी क्षेत्रों को कवर करता हो, उसका प्रतिनिधित्व, ऐसा मंत्रिमंडल एक अच्छा मंत्रिमंडल माना जाता है, शिक्षित लोगों का हो, आदि आदि। मुख्यमंत्री, मंत्री कौन बन सकते हैं, उसकी योग्यता क्या है, अर्हता क्या है? सर्वप्रथम मंत्रिपरिषद के सभी सदस्यों को राज्य विधानमंडल के किसी न किसी सदन का, दो सदन ज़्यादा से ज़्यादा होते हैं, विधानसभा और विधान परिषद, तो किसी न किसी सदन का सदस्य होना आवश्यक है। और यदि शपथ की तारीख में, शपथ के दिन, शपथ ग्रहण के दिन यदि वह सदस्य नहीं है तो जरूरी है कि छह माह के अंदर वह किसी न किसी सदस्य का, सदन का सदस्य बने, चाहे विधानसभा में चुनाव के जरिए, चाहे राज्यसभा में जो राज्य, चाहे विधान परिषद में जो विधान परिषद की प्रक्रिया है उसके तहत। उसके बाद शपथ ग्रहण की प्रक्रिया होती है। मुख्यमंत्री सहित जो सभी सदस्य हैं मंत्रिपरिषद के, उन्हें अपना शपथ ग्रहण करना होता है जो राज्यपाल के द्वारा दिया जाता है, जिसमें पद और गोपनीयता की शपथ ली जाती है। और गोपनीयता के क्या मायने हैं इसको मैं पूर्व में बता चुका हूं। मंत्रियों की श्रेणियां वही जैसा केंद्र में है। कैबिनेट मंत्री सबसे उच्च श्रेणी, अधिकतम संख्या 20। राज्य मंत्री दूसरी श्रेणी, जिसे मिनिस्टर ऑफ स्टेट भी कहते हैं या स्टेट मिनिस्टर भी कहते हैं, कम महत्व का विभाग या स्वतंत्र प्रभार या कैबिनेट मंत्री के सहायक के रूप में। और तीसरी श्रेणी उपमंत्री, जिसे डिप्टी मिनिस्टर कहते हैं, इन्हें कभी स्वतंत्र प्रभार नहीं मिलता, ये याद रखेंगे। केंद्र और राज्य दोनों में उपमंत्री किसी भी विभाग का स्वतंत्र प्रभारी नहीं हो सकता, वो कैबिनेट मंत्री के सहायक के रूप में कार्य करते हैं। अब अगला मुद्दा वेतन और भत्ते। इस संबंध में भारतीय संघ के विभिन्न राज्यों की स्थिति अलग-अलग है और इनके वेतन और भत्ते राज्य का विधानमंडल तय करता है, केंद्र पर नहीं छोड़ा गया है। पहली बात, केंद्र में संसद पर नहीं छोड़ा गया है राज्य के वेतन और भत्ते का मामला, और न ही पूरे देश के सभी राज्यों के सदस्यों का, मंत्रिपरिषद के सदस्यों का वेतन समान है, नहीं। ये राज्य के विधानमंडल के विवेक पर निर्भर करता है कि वो अपने तनख्वाह, अपना वेतन और भत्ता कितना तय करें। तो विधानमंडल निर्णायक भूमिका निभाता है अपने राज्य के मंत्रिपरिषद के वेतन और भत्ते के मामले में। इनका कार्यकाल कितना? अधिकतम पाँच वर्ष। जैसे विधानसभा का अधिकतम पाँच वर्ष, तो विधानसभा के द्वारा के जरिए चुने गए, बनाए गए मंत्रिपरिषद के सदस्यों का भी कार्यकाल अधिकतम पाँच वर्ष। चाहें तो पहले भी त्यागपत्र दे सकते हैं। और सच्चाई तो ये है कि जब तक उन्हें सदन का विश्वास है, विधानमंडल का जब तक उन्हें विश्वास मिला हुआ है, तब तक वो मंत्री बने रह सकते हैं अधिकतम पाँच वर्ष। उसके बाद फिर से चुनाव होगा और यदि उन्हें पुनः विश्वास मिला है मंत्री बनने का तो पुनः मंत्री बनेंगे, पर एक सत्र में अधिकतम पाँच वर्ष।
ये हुई कार्यकाल की बात। अब कार्य विभाजन, राज्यपाल जैसे कि राष्ट्रपति, राज्यपाल मुख्यमंत्री के परामर्श के अनुसार मंत्रियों का कार्य विभाजन करता है, जैसे राष्ट्रपति प्रधानमंत्री के परामर्श पर कार्य विभाजन करता है। यहाँ ये बात फिर स्पष्ट कर देना चाहूँगा कि एक व्यक्ति को सामान्यतः एक विभाग मिलता है, क्योंकि एक विभाग का कार्य ही स्वयं इतना महती होता है कि उसको ही सुचारू रूप से चलाना एक कठिन काम है। लेकिन फिर भी कभी-कभी ऐसा होता है कि कोई अति कौशल वाले व्यक्ति को, अति अनुभवी व्यक्ति को एक से ज़्यादा विभाग दे दिया जाए, अन्यथा एक ही मंत्री के अधीन एक से ज़्यादा विभाग नहीं रहते। पर जरूरत पड़ने पर ऐसा संभव है, इसकी अनुमति है और मुख्यमंत्री अपने इस प्रिविलेज का आवश्यकता अनुसार उपयोग करता है। अब आते हैं सामूहिक दायित्व पर। प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद की चर्चा करते हुए केंद्र के मामले में मैंने बताया था सामूहिक दायित्व क्या है। वही बात राज्य में भी लागू है। राज्य के मामले में भी सामूहिक दायित्व या कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी उतनी ही महत्वपूर्ण है जितना केंद्र के मामले में। सभी मंत्री सामूहिक रूप से उत्तरदायी हैं किसी भी अच्छे या बुरे निर्णय, कार्य, नीति के लिए, सफल असफल नीति, कार्य, निर्णय आदि के लिए वे लोग सामूहिक रूप से जिम्मेदार हैं। और किसके प्रति जिम्मेदार? विधानमंडल के प्रति, क्योंकि विधानमंडल के सदस्य जनता का प्रतिनिधित्व करते हैं। तो विधानमंडल के प्रति जिम्मेदारी का अर्थ हुआ कि ये लोग जनता के प्रति जिम्मेदार हैं। मंत्रिपरिषद के किसी भी सदस्य द्वारा रखा गया प्रस्ताव सदन में, विधानमंडल में यदि पारित नहीं होता या अस्वीकृत हो जाता है तो ये बड़ी शर्म की बात होती है, बड़ी हास्यास्पद स्थिति हो जाती है। हास्यास्पद क्यों? क्योंकि मंत्रिमंडल तो उन्हीं सदस्यों का है जिनका सदन में बहुमत है। उसके बावजूद भी बहुमत दल ने मंत्रिमंडल के किसी प्रस्ताव को यदि खारिज कर दिया तो ये बड़ी शर्मनाक स्थिति होती है। और इस शर्मनाक स्थिति के लिए मात्र उस मंत्री अकेले को जिम्मेदार नहीं माना जाता जिसका विधेयक खारिज हुआ है, बल्कि पूरा मंत्री परिषद जिम्मेदार माना जाता है। ऐसा क्यों? क्योंकि मंत्री जब किसी विधेयक को सदन में रखता है, विधानमंडल में रखता है, तो रखने से पूर्व उस विधेयक पर मंत्रिमंडल में विस्तृत विचार विमर्श होता है, मंत्रिमंडल के विचारों को, मुद्दों को लेकर इस पर बहस होती है और फिर अंतिम रूप लेता है विधेयक। विधेयक को अंतिम रूप दिए जाने के बाद, मंत्रिमंडल की स्वीकृति मिलने के बाद ही मंत्री, संबंधित विभाग का मंत्री उस विधेयक को सदन में पेश करता है और सदन में यदि वह विधेयक पास नहीं हुआ तो वह मंत्री अकेला जिम्मेदार नहीं, पूरा मंत्रिमंडल जिम्मेदार होता है। इसीलिए, और इसे कहते हैं सामूहिक जिम्मेदारी, इसे कहते हैं सामूहिक उत्तरदायित्व या कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी। ऐसी स्थिति में, पराजय की स्थिति में, असफलता की स्थिति में, शर्मनाक स्थिति में कोई एक मंत्री इस्तीफा नहीं देता। पूरे के पूरे मंत्रिमंडल को, जिसका हिस्सा मुख्यमंत्री भी है, वो सबको इस्तीफा देना होता है। विधान परिषद वही रहेगी, विधानसभा वही रहेगी, लेकिन चेहरे बदल सकते हैं। पदों में जो मुख्यमंत्री बदल सकता है, क्योंकि सदन ने उस मुख्यमंत्री पर, सदन ने उस मुख्यमंत्री के मंत्रिमंडल पर अविश्वास जाहिर किया है, उसके द्वारा प्रस्तावित विधेयक को या किसी प्रपोजल को अस्वीकार करके। मंत्रिपरिषद का एक सदस्य का निर्णय संपूर्ण मंत्रिपरिषद का निर्णय माना जाता है तथा कोई भी व्यक्ति, मंत्रिपरिषद का व्यक्ति मंत्रिपरिषद के निर्णय के विरुद्ध मतदान नहीं करता। इसीलिए एक प्रसिद्ध राजनीतिक वेत्ता लॉर्ड मॉर्ले, उन्होंने कहा कि मंत्रिपरिषद एक ऐसी नाव है जिसमें एक साथ सब तैरते हैं और एक साथ सब डूबते हैं। इस तरह की चीज है जिसमें सब एक साथ तैरते हैं। They sink, they swim and sink together. Council of Ministers is a boat wherein everyone swim or sink together. बहुत संक्षिप्त में सामूहिक जिम्मेदारी की स्पष्ट परिभाषा। राज्य मंत्रिपरिषद के गठन संबंधी बातों को समझने के बाद अब हम आते हैं ऐसे मंत्रिपरिषद की शक्तियाँ और कार्यक्षेत्र। क्या शक्तियाँ हैं? जो आपने केंद्र के मामले में पढ़ी, केंद्रीय मंत्रिपरिषद की, वही सब राज्य मंत्रिपरिषद की हैं। केंद्रीय परिषद की तरह राज्य के मंत्रिपरिषद की कार्य और शक्तियाँ काफ़ी महत्वपूर्ण हैं। यदि हम संक्षिप्त में इसे एक बार दोहराना ही कहेंगे, क्योंकि केंद्र के मंत्रिपरिषद की शक्तियाँ और राज्य के मंत्रिपरिषद की शक्तियाँ लगभग मिलती जुलती हैं। तो पहला, राज्य प्रशासन की नीति निर्धारित करना। दूसरा, राज्य में प्रशासन और व्यवस्था बनाए रखना। तीसरा, संघीय सरकार के आदेशों और योजनाओं को क्रियान्वित करना। केंद्र से कुछ आदेश आए हों, केंद्र से कुछ सूचनाएँ आई हों, कुछ योजनाएँ आई हों, तो उनको क्रियान्वित करने की बहुत अहम ज़िम्मेदारी मंत्रिपरिषद की होती है। और यदि किसी कारण से राज्य सरकार इसमें कोताही कर रही है या राज्य सरकार या मंत्रिपरिषद इस दिशा में अपेक्षित रूप से काम नहीं कर रही है, तो राज्यपाल ऐसी स्थिति में मुख्यमंत्री को सजग करते रहते हैं, उस राज्य के राज्यपाल। चौथा, राज्य की समस्याओं का समाधान करना। आखिर सरकारें होती क्यों हैं? जनता की भलाई के लिए, जिसमें एक मुद्दा विकास का है और दूसरा मुद्दा उनकी समस्याओं के निराकरण का होता है। तो जनता की समस्याओं के निराकरण के लिए मंत्रिपरिषद कार्य करती है। राज्य की विभिन्न तरह की समस्याएँ, चाहे वो पड़ोसी राज्यों से जुड़ी हुई समस्या हो, केंद्र सरकार से संबंधित समस्या हो या उस क्षेत्र की जनता की समस्याएँ हों, इन समस्याओं के निराकरण की महती ज़िम्मेदारी राज्य मंत्रिपरिषद की है। पांचवा, विधि निर्माण में विधानमंडल का नेतृत्व करना, कानून बनाना। विधि निर्माण अर्थात कानून बनाना, विधि अर्थात कानून। कानून बनाने की कार्रवाई में विधानमंडल जो है उसका नेतृत्व करने का काम। नेतृत्व के मायने क्या? उसका कानून का प्रतिरूप तैयार करना, कानून संबंधी पेचीदगियों को समझना, उस पर मंत्रिपरिषद के द्वारा विस्तृत रूप से उस पर बहस करना और उसके बाद किसी निष्कर्ष पर पहुँचना, उसकी भाषा को लेकर, उसके उपयोगिता को लेकर और उस कानून के स्पिरिट को लेकर, भावना को लेकर किसी निष्कर्ष पर पहुँचने की ज़िम्मेदारी भी मंत्रिपरिषद की होती है। अर्थात विधेयक का प्रारूप कैसा हो, इस पर मंत्रिपरिषद बहुत गहन रूप से विचार करता है और तब जाकर स्थायी कार्यपालिका के सदस्यों के सहयोग से यह प्रारूप तैयार होता है, जिसे विधानसभा में पेश किया जाना। छठवां, छठवीं ज़िम्मेदारी, वित्तीय संबंधी ज़िम्मेदारी अति महत्वपूर्ण। वित्तीय नीति का निर्धारण, जिसके मायने हैं लेखा जोखा रखना, कितनी आय और कितना व्यय, किन मुद्दों पर कितना व्यय होगा इसका निर्धारण करना, किन किन मुद्दों पर कर लगाया जाएगा, स्थानीय कर जिसके लिए राज्य सरकार अधिकृत है, ऐसे मुद्दों पर राज्य सरकार या ऐसे विषयों पर राज्य सरकार तय टैक्स लगा सकती है, कर लगाती है और अपना खजाना भरती है, क्योंकि उसी खजाने से उसे राज्य के जनता की आवश्यकताओं को, राज्य की योजनाओं को पूरा करना। तो आय व्यय, बजट, इन सब मुद्दों पर मंत्रिमंडल काफ़ी विचार विमर्श करता है, इनकी नीतियों का निर्धारण करता है, करों को लगाना, हटाना, उसे कम करना, उसे ज़्यादा करना आदि निर्णय, उसे समाप्त करना, वार्षिक आय व्यय का ब्यौरा रखना और इस वार्षिक आय व्यय के ब्यौरे को सदन से पास करवाना, विधानमंडल से पारित करवाने की ज़िम्मेदारी भी मंत्रिमंडल की है। और सामान्य स्थिति में पारित होता है, क्योंकि मंत्रिमंडल विधानमंडल के बहुमत दल के ही तो बना हुआ है। बहुमत दल सामान्यतया अपने दल के ही मंत्रिपरिषद की बातों को पारित करेगा।